Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQstudentspoint. Guys, जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे YouTube channel IQstudentspoint पर आप सभी की कोर्सेज से रिलेटेड आपको क्लासेस के साथ साथ सिलेबस भी प्रोवाइड किया जा रहा है, क्योंकि इस साल स्टूडेंट्स को सिलेबस नहीं दिया गया है। सो, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है कि हम लोग अपना सिलेबस कहाँ से देखें, क्योंकि एस ओ एल की बुक्स में बहुत सारे यूनिट्स जो होते हैं मिसप्रिंट्स होते हैं और उनको प्रिंट नहीं किया जाता है, तो बच्चे को प्रॉब्लम हो जाएगी। और आप अभी अभी कॉलेज में आए हो, ट्वेल्थ से निकल कर आए हो, तो आप लोग इस बारे में जान भी नहीं सकते हो कि आप लोगों के पास कितनी यूनिट है कितनी नहीं है। ठीक है, आपका जो सब्जेक्ट है वो तो आपको फ़ी रिसिप्ट में मिल जाते हैं, लेकिन सिलेबस नहीं मिल पाता। तो उसी के लिए हम आपको आपके जो सभी सब्जेक्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंग सिलेबस प्रोवाइड कर रहे हैं। सो, आज की जो हमारी वीडियो है वो हमारी डिपेंड है B.A.PROGRAM पर। B.A.PROGRAM के स्टूडेंट्स के लिए मैंने आप लोगों को पॉलिटिकल साइंस का और हिंदी भाषा और साहित्य का सिलेबस बहुत अच्छे से बता दिया है, बेस्ट राइटर्स बता दिए हैं। उसके साथ साथ आज की जो हमारी क्लास है वो हम History पर करेंगे कि हमारी इस वीडियो में History का सिलेबस जानेंगे। Discipline specific Core Course में एनी टू आपको कोई दो चूज़ करने हैं, वो आपने जो चूज़ किए हैं वो किए हैं, उसके अकॉर्डिंग हम आपको आपका सिलेबस भी बता रहे हैं। ठीक है, सो उसके बाद एबिलिटी इन्हेंसमेंट कंपलसरी कोर्स में ए ई सी सी जिसको बोलते हैं, इन चारों में से कोई एक आपने लिया है, इन्वायरमेंटल साइंस या कम्युनिकेशन या फिर English A B C, Hindi, Tamil A B या फिर उर्दू ए बी सी। ठीक है, वो आपकी चॉइस है आपने इसमें क्या लिया है। और उसके बाद एम आई एल में आपने English ली है, जो ट्वेल्थ तक पढ़े हैं उनके लिए English ए है, ट्वेल्थ तक जो टेंथ तक पढ़े हैं English बी है, और सी है उनके लिए जो एट तक पढ़े हैं। ठीक है, जिन्होंने पढ़ी नहीं है वो प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स और ग्लोबलाइजेशन ये जो है सारा ये सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। अब तो आपके एडमिशन हो चुके हैं। सो आज की जो हमारी क्लास है हम उसमें History का जो सब्जेक्ट है उसका सिलेबस जानेंगे। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को भी मैं बहुत जल्द उनका बता दूंगी। आज की क्लास में हम English मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहे हैं। ठीक है, so let's start. First unit है आपकी interpreting ancient India survey of sources. देखिए, इंटरप्रेटिंग होता है व्याख्या करना, और एक प्राचीन जो भारत है उसकी व्याख्या करना है इसमें। सर्वे और रिसोर्सेज उसके मतलब जो सारे उसके स्रोत हैं, उसके नक्शे हैं, वो सारी चीज़ें इसमें आपको पढ़ाई जाएंगी। सेकंड यूनिट है प्री हिस्टोरिक कल्चर। इसके अंदर आपको प्री हिस्टोरिक कल्चर होता है, प्रागैतिहासिक होता है वो। इसमें आपको तीन चार ये चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। क्या क्या है ये, पुराषाण काल है और नवपाषाण काल है, और ये मेसोलिथिक जो है वो प्राचीन और नवीन युग के बीच का काल है। रॉक आर्ट है चट्टान कला। ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है, हड़प्पन सभ्यता आपको वो पढ़ाया जाएगा। और फोर्थ जो यूनिट है आपकी वो है वैदिक कल्चर। जो वैदिक जो होते हैं उनकी संस्कृति क्या रही है, इकोनॉमिकल सोसाइटी में, रिलीजन में, beginning of the iron age, मतलब इसका है कि लौह युग की शुरुआत कैसे हुई थी, क्या हुआ था, और मेगालिथिक कल्चर होते हैं, बड़े पत्थरों से बना हुआ एक पूरी संस्कृति कि बड़े बड़े पत्थरों से क्या चीज़ें बनी होती थी, क्या था क्या नहीं था, वो सारी चीज़ें आपको इस हिस्ट्री में, इस टॉपिक में बताई जाएगी। फिफ्थ है पोस्ट वैदिक जो आपका पीरियड है उसके अंदर आपको क्या पढ़ाया जाएगा कि जो पोस्ट वैदिक जो पद आपका वैदिक टाइम है पूरा, इसके अंदर आपको क्या सोशल चेंजेस हुए थे, Mahajanapada and the rise of Magadha कि मतलब मगध और महाजनपद का उदय कैसे हुआ था, इसमें क्या चीज़ें आगे बढ़ी थी, क्या नहीं हुआ था, और बुद्धिज्म जैन पढ़ेंगे आप इसमें। डॉक्टराइन डॉक्टराइन सिद्धांत कहलाते हैं और स्प्रेड होता है फैलाना कि इन सब चीज़ों को कैसे आगे फैलाया गया था, इसमें क्या क्या सिद्धांत आए थे, क्या नहीं आए थे। ठीक है, सिक्स यूनिट है the Mauryan empire. Mauryan Maurya काल के बारे में आप इसमें पढ़ेंगे। इसमें राज्य और प्रशासन के बारे में, सोसाइटी के बारे में, इको जो इकोनॉमी है उसके बारे में। अशोक धामा, अशोक धामा जो है वो एक रिलीजन है, एक रिलीजन के बारे में अशोक धामा में बताया गया है, ये एक रिलीजन होता है। और डिक्लाइन आर्ट एंड आर्किटेक्चर जो डिक्लाइन होता है मतलब संपन्न एक तरीके से पतन होना कि कैसे इस चीज़ का पतन हुआ, इस चीज़ का, और मौर्य काल कैसे आया था, कैसे पतन हुआ था, ये सारे इस वाले आपके टॉपिक में पढ़ाए जाएँगे। The far south, the far south इसमें तमिलाकम, पॉलिटी, इकोनॉमी और आपकी जो सोसाइटी है, दो तमिलाकम आप बोलोगे मैम क्या है ये, ये भी एक तरीके से आपका जो है एक लैंग्वेज है। जैसे आपकी ये जो है आपकी अशोक धामा, ये आपका एक रिलीजन है, वैसे ही ये सेम आपकी एक लैंग्वेज है। और इसमें आपको इस लैंग्वेज में कि ये पॉलिटिक एक राज्य के तौर पे क्या था, इकोनॉमी में क्या था, एक पूरे सोसाइटी में इसका क्या महत्व रखता था, क्या था क्या नहीं था, वो चीज़ आपको इसमें पढ़ाई जाएगी। और इस सब्जेक्ट की जो लास्ट यूनिट है, eight unit, post Mauryan age with special reference to सत्यवा सत्यवनस और कुशानस। ठीक है, इसमें जो आपका है क्या पढ़ाया जाएगा आपको, इसमें मौर्य के बाद का जो ये सत्यवनस और कुशानस का जो विशेष संदर्भ थे मौर्य के साथ साथ और उसके बाद में, उस चीज़ को इसमें पढ़ाया जाएगा। इसमें इसके राज्य में क्या चीज़ थी क्या नहीं थी, एक इकोनॉमी तौर पे अर्थव्यवस्था क्या थी, इसकी सोसाइटी क्या थी, संस्कृति क्या थी, ये सारी चीज़ें आपको इसमें बहुत अच्छे से पढ़ाई जाएंगी। ठीक है, अब इसके बेस्ट रेफरेंस देख लेते हैं। A history of ancient and early medieval India from the stone age of the twelfth century, Upinder Singh की ये बुक है। आप ये बेस्ट बुक है, बेस्टेस्ट बुक है, मैंने आपको बहुत अच्छी बुक बताई है। इसमें आपको आपका मैक्सिमम सिलेबस प्रोवाइडेड है। ऐसा नहीं है, देखो स्टूडेंट्स आप अभी कॉलेज में आए हो बट आप लोगों को ट्वेल्थ की तरह एक एन सी ई आर टी नहीं मिलेगी, आपको अलग-अलग बुक से ही अपने Notes प्रिपेयर करने पड़ेंगे। ठीक है, सेकेंड बुक इसकी है बुरजोर आवारी के नाम से इनका नाम बुरजोर आवारी है, ठीक है। इंडिया द एंशिएंट पास्ट, ये भी बुक बहुत अच्छी है, इसमें आपको मैक्सिमम आपका सिलेबस प्रोवाइडेड है। उपेंद्र सिंह थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। फिर भी आप लोग अगर जब ये बुक्स खरीदो तो आप एक बार आ, मेरी वीडियो में से अपने सिलेबस का स्क्रीनशॉट ले लो और इसको मैच करके देख लेना एक बार कि ये मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। जिस बुक में सबसे ज़्यादा आपका मटेरियल प्रोवाइड किया गया हो आप वो बुक ले लो, कोई इशू नहीं है। बाकी सारे टॉपिक्स वगैरह के लिए हम आपके लिए हैं, आप हमसे डिस्कस कीजिए, हमसे पूछिए। सो आज की क्लास को लेकर कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो या सजेशन हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स या हमारे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.